मेरे भाई SSC CGL की, CHSL की, MTS की या CPO की तैयारी करता है ना अगर, तो GS या GK वाला जो भी सेक्शन है उसको सीरियस लेना शुरू कर दें। सीरियस नहीं लेगा तो सिलेक्शन नहीं होगा। अब वो पुराने दिन चले गए हैं। GS GA वाले सेक्शन को आपको इक्वल इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी, नहीं तो एग्जाम क्रैक नहीं कर पाओगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, आपको साथ लेके ही चलना पड़ेगा इसको। और आज का दिन है जो 29 मई का दिन है आज का, उसका GS वाले सेक्शन से लेना बड़ा ही जरूरी है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट लिंक है उससे। वो क्या है, 29 मई 1953 को आज के दिन ही 29 मई 1953 में एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे ने पहली बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई को पूरा किया था 1953 में। एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछा गया था, जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे ना तो तब याद करोगे मेरे को। SSC CHSL 2018 में एग्जाम हुआ था जो 28 मार्च को थर्ड शिफ्ट में, मैं एग्जैक्टली आपको बता देता हूँ, तो क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन ये नहीं पूछा गया था कि किसने चढ़ाई पूरी की थी सबसे पहले, एडमंड हिलेरी और तेन-, तेंजिंग नोर्गे ने की थी, ये तो आपको पता होना चाहिए, लेकिन कब की थी ये जरूरी है। ये की थी 29 मई 1953 को, ये याद रखना आपको। 1953 एग्जैक्टली डेट पूछी हुई थी ये CHSL के एग्जाम में। ऐसे ही आज का दिन, इसलिए जो टुडे इन हिस्ट्री में सीरीज चलाता हूँ उसमें आपको बिल्कुल इंपॉर्टेंट बातें बताता हूँ जो आपके एग्जाम से रिलेटेड होती हैं। अब आगे बताता हूँ मैं, एडमंड हिलेरी है ना जो, वो कौन सी कंट्री से थे ये भी पूछा जा सकता है। तो ये न्यूजीलैंड से थे। एक्चुअली ये न्यूजीलैंड से इंडिया में हाई कमिश्नर थे, बाद में ये नेपाल में भी एम्बेसडर बने थे, ठीक है। तो न्यूजीलैंड की कंट्री से बिलोंग करते थे ये, और तेंजिंग नोर्गे खुद नेपाल से ही थे। और जो माउंट एवरेस्ट की चोटी है इसको दो साइड से चढ़ सकते हैं, या तो चाइना की साइड से चढ़ा जाता है या फिर नेपाल की साइड से चढ़ा जाता है। जो मोस्टली जो एक्सपेडिशन होते हैं, जो चढ़ाई होती है, वो ज़्यादातर होती है नेपाल की साइड से ही, ठीक है। और जो माउंट एवरेस्ट है ये दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, ये आपको पता ही होगा, लेकिन इसकी हाइट भी एग्जैक्टली पूछ ली जाती है कई बार। इसकी हाइट है अट्ठासी सौ उनचास मीटर। मैं इसको हमेशा ऐसे याद रखता हूँ अट्ठासी सौ उनचास को कि प्राइम नंबर का मल्टीपल है ग्यारह आठ अट्ठासी सतासी उनचास, ठीक है। तो थोड़ा सा इस वे में मैं याद रखता हूँ, लेकिन याद रखना आपको अट्ठासी सौ उनचास मीटर इसकी हाइट है। आप जैसे भी याद करना चाहे वैसे याद कर लो, ठीक है। उसके अलावा ये तो पूरी दुनिया में पहली जोड़ी थी जिसने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी, माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था उन्नीस सौ तिरपन में 29 मई को। और एक और खास बात है, इसी दिन को इस वजह से ही 29 मई को ही इंटरनेशनल एवरेस्ट डे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो इंटरनेशनल एवरेस्ट डे कब होता है? 29 मई को होता है, ये भी आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके अलावा और इंपॉर्टेंट बात यह है कि इंडिया की तरफ से सबसे पहले चढ़ाई किसने की थी? इंडिया की तरफ से वो कौन था जिसने माउंट एवरेस्ट की चोटी को फतेह किया था? तो उनका नाम था अवतार सिंह ची-, अवतार सिंह चीमा उनका नाम था। 1965 में, 1965 में उन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई को फतेह किया था। वो पहले इंडियन बने थे अवतार सिंह चीमा। उसके अलावा पहली इंडियन वीमेन, जो पहली महिला थी, उन्होंने माउंट एवरेस्ट की जो चढ़ाई पूरी की थी वो कौन थी हमारे देश की तरफ से? उनका नाम था बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल, बछेंद्री पाल, ध्यान, ध्यान रखना ये नाम, बछेंद्री पाल। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में, 1984 में माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी की थी। ये टाटा ग्रुप है, वहाँ पे टाटा ग्रुप की एक वो थी एम्प्लॉई थी ये, और उन्होंने इसको स्पॉन्सर किया था, इसकी पूरी जर्नी को क्या किया था, फंड किया था। तो बछेंद्री पाल याद रखना आप, 1984 में किया था, पहली भारतीय महिला थी। उसके अलावा जो पहले इंडियन थे वो कौन थे, अवतार सिंह चीमा थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, आपको मैंने 2-3 मिनट में 5-6 बातें बता दी, इनमें से कोई ना कोई एक बात एग्जाम में पूछी जाती है, तो आप थोड़ा गो थ्रू हो जाओ। और जो भी मेरी टुडे इन हिस्ट्री सीरीज है ना, जो डेली बेसिस पे मैं चलाता हूँ, आपके एग्जाम से रिलेटेड मैं डेली उस दिन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, जिससे आप रिलेट भी कर पाओ, जो दिन उसका जो करंट का डे चल रहा है आपका, तो उससे आप रिलेट कर पाओगे और चीज़ों को थोड़ा मेमोराइज करने में हायरार्की के साथ आपको मदद मिलेगी। ठीक है, तो इस पूरी सीरीज को आप कवर करो, डेली बेसिस पे देखते रहो चीज़ों को। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, और आपके लिए ऐसे ही मैं डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ अच्छी और EXAM-ORINENTED चीज़ें लेके आऊँगा। उसके अलावा मंथली करंट अफेयर जो पूरे होते हैं वो भी मैं आपको इस चैनल पे कराऊंगा। अप्रैल के ऑलरेडी करा रखे हैं, एक बार आप जाके देख लो, और जहाँ पे आप ऑलरेडी देखते हो एक बार मेरा सेशन कर, कवर करके देखो और कंपेयर करके देखो, तब आपको पता चलेगा कि कितनी रेलिवेंसी यहाँ पे है। अगर नहीं आपको कुछ ऐसा लगता है कि इतना आपको सूटेबिलिटी नहीं लगती है, तो फिर आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, बट एक बार यहाँ पे आके देखो जरूर। ठीक है, उसके अलावा इवेंट्स की इंपॉर्टेंट सीरीज चला रखी है मैंने, इंपॉर्टेंट इवेंट्स की जो सीरीज है मैंने 1970 तक कवर कर दिया, 1900 से 70 साल के मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट्स कवर कर दिए हैं, लगभग 400 प्लस क्वेश्चन कवर हो चुके हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उसको भी आप कवर कर लो। ठीक है, तो आपके लिए ऐसे ही मैं रेलिवेंट कंटेंट लेके आता रहूँगा जो जिससे आपको अपने एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें। Bye bye everyone, take care.